महिलाएं पुरुषों से कम नहीं है, ये बात बिल्कुल सच है और ऐसा सच करके दिखाया है करनाल में महाराणा प्रताप हॉर्टिकल्चर बागवानी केंद्र की निशा सोलंकी ने। निशा सोलंकी अब ड्रोन पायलट बन चुकी है और लगातार ग्रामीण क्षेत्र में जाकर ड्रोन चलाने के लिए डेमो दे रही है और किसानों को भी जागरूक कर रही है। जल्द ही निशा सोलंकी किसानों को ड्रोन की ट्रेनिंग भी देते हुए दिखाई देंगी। निशा सोलंकी 2021 में अपनी इस उपलब्धि के लिए एज ए ड्रोन ऑपरेटर देश के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से भी मुलाकात कर चुकी है। वहीं निशा सोलंकी का कहना है, बचपन से उसकी चाह थी कुछ अलग करके दिखाने की और अब वह ड्रोन पायलट बन चुकी है और जल्द ही वह किसानों को भी इसकी ट्रेनिंग देगी ताकि किसानों को कृषि करने के लिए फ़ायदा हो सके और उन्हें काफ़ी लाभ मिल सके। वही निशा सोलंकी का कहना है और भी बेटियों को आगे आना चाहिए और उनका जो भी एम है उन बेटियों को पूरा करना चाहिए, क्योंकि आज बेटियां बेटों से कम नहीं है। ऐसा ही कुछ सच करके दिखाया है करनाल में निशा सोलंकी ने। करनाल से MH one news के लिए कमल की रिपोर्ट।
पूरे देश के साथ साथ आज हिमाचल प्रदेश में भी कांग्रेस ने अपना एक सौ अठतीसवां स्थापना दिवस मनाया। और वहीं यदि बात की जाए प्रदेश के मुख्यमंत्री ठाकुर सुखविंदर सिंह सुक्खू के साथ साथ कांग्रेस अध्यक्ष प्रतिभा सिंह ने इसमें भागीदारी सुनिश्चित की। और वहीं यदि बात की जाए ठाकुर सुखविंदर सिंह सुक्खू ने आज अपने कार्यकर्ताओं को जो कांग्रेस द्वारा पूरे देश भर में उन्नति की गई सुई से लेकर चंद्रयान तक, उसको लेकर जो है वो कार्यकर्ताओं के बीच में अपने बात रखी। और साथ ही साथ वहीं यदि बात की जिस तरह से पूरे विश्व भर में कोरोना संक्रमण लगातार बढ़ रहा है, उसको लेकर भारतवर्ष ने भी कहीं ना कहीं एडवाइजरी जारी की और अलर्ट जारी किया। उसको लेकर आज प्रदेश के मुख्यमंत्री ठाकुर सुखविंदर सिंह सुक्खू ने कोविड पर जो है वो एक बैठक ली, जिसमें तमाम दिशा निर्देश जारी किए गए, क्योंकि जिस तरह से हिमाचल प्रदेश में जो है वो अब नववर्ष भी आ रहा है, इसको लेकर भी साफ तौर पे ये कहा गया है कि जिस तरह से लगातार पर्यटकों की आमद जो है दिन प्रतिदिन बढ़ रही है, तो कहीं ना कहीं टेस्टिंग भी बढ़ाने का जो है वो यहाँ पे दिशा निर्देश जारी किए गए। और साथ ही साथ तमाम कोरोना को लेकर जो तैयारियां की गई हैं उसको लेकर एक यहाँ पे प्रेजेंटेशन दी गई और जो तमाम तैयारियां की गई हैं उसका जायज़ा लिया गया। साथ ही साथ उन्होंने कहा है कि जहाँ पर वैक्सीन की कमी है वहाँ पे वैक्सीन की कमी भी जल्द पूरी की जाएगी और तमाम जो तैयारियां हैं कोविड से बचने के लिए उसको लेकर भी यहाँ पे सख्त दिशा निर्देश दिए गए हैं। और वहीं यदि बात की जाए जिस तरह से नववर्ष आ रहा है और पर्यटकों की आमद लगातार बढ़ रही है, तो कहीं ना कहीं पर्यटकों को किसी तरह की असुविधा ना हो उसको लेकर जहां एक और प्रशासन को ये दिशा निर्देश दिए गए हैं कि अनावश्यक तौर पे किसी भी पर्यटक को जो है वो तंग ना किया जाए और कोई भी पर्यटक जो है वो खाने से वंचित ना रहे। इसको लेकर जो है वो कहीं ना कहीं 24 घंटे अब 2 जनवरी तक पर्यटक स्थलों पे ढाबे और रेस्टोरेंट खुले रहेंगे। और साथ ही साथ मनाली की बात की जाए, क्योंकि वह वो भी एक पर्यटक स्थल है और वहाँ पे विंटर कार्निवल 2 जनवरी से शुरू होना है जो कि 6 जनवरी तक चलना है, तो इसको लेकर भी जो है वो 7 जनवरी तक ये दिशा निर्देश लगातार जारी रहेंगे। बहरहाल देखना ये होगा कि जिस तरह से लगातार पूरे विश्व भर में कोरोना संक्रमण का नया वेरिएंट बढ़ रहा है और खतरा कहीं ना कहीं बढ़ता हुआ दिख रहा है, उसको लेकर जो तैयारियां हैं उसका उसका क्या कुछ असर जो है वो आने वाले समय में देखने को मिलेगा। मैं अपने वीडियो जर्नलिस्ट पुष्पेंद्र चौधरी के साथ Sunil Parmar, MH one prime, Shimla.
हरियाणा विधानसभा का शीतकालीन सत्र बुधवार को समाप्त हुआ। इस दौरान विधायकों की तरफ से प्रश्नकाल में अपने क्षेत्र से संबंधित मुद्दे उठाए गए। मंत्रियों की तरफ से इसके जवाब भी आश्वासन के तौर पर दिए गए हैं। इसी के साथ कई ध्यान आकर्षण प्रस्तावों को लेकर के भी चर्चा हुई है, जब सत्ता पक्ष कहीं ना कहीं विपक्ष के तमाम बातों के सामने कमजोर पड़ता हुआ नजर आया। कुल मिलाकर के इस शीतकालीन सत्र में विपक्ष हावी नजर आया। ऐसा इसलिए कहा जा सकता है क्योंकि कई मंत्रियों की तरफ से विधानसभा के अंदर ऐसे डाटा पेश किए गए जो कि ठीक नहीं थे। इस पर स्पीकर ज्ञानचंद गुप्ता की तरफ से भी मंत्रियों को यह कहा गया कि ठीक डाटा विधानसभा के अंदर पेश किया जाए। वहीं अगर बात करें अभय चौटाला की, तो सोनीपत के अंदर करीब साढ़े सात लाख शराब की पेटी पकड़े जाने के मुद्दे पर ध्यान आकर्षण प्रस्ताव सदन पटल पर रखने के बाद जिस प्रकार से नामंजूर किया गया, इसको लेकर के वो आपत्ति जताते हुए नजर आए। सत्ता पक्ष और स्पीकर की कार्यशैली पर भी उनकी तरफ से सवाल यहां पर उठाए गए हैं। अब यह देखना है कि विधानसभा में उठाए गए इन मुद्दों के बाद अब विधायकों के क्षेत्र के अंदर किस तरीके से विकास गति पकड़ता है। विधानसभा से कैमरामैन सोनू के साथ Jitendra Chaudhary, MH one news.
Palwal जिले में कृषि किसान कल्याण विभाग द्वारा किसान गोष्ठी का आयोजन किया गया और इस गोष्ठी में 128 किसानों ने वहां पर भाग लिया। इस अवसर पर उन्होंने ऑर्गेनिक खेती को लेकर किस तरह बढ़ावा दिया जाए उसको लेकर पलवल एडीसी से विशेष चर्चा की। इस अवसर पर पलवल एडीसी ने किसानों को संबोधित करते हुए कहा कि अपनी फसल का ब्यौरा जरूर रजिस्टर कराएं ताकि उनकी जो फसल है उसका उचित मूल्य उन्हें मिल सके। इस अवसर पर उन्होंने किसानों को संबोधित करते हुए एक महत्वपूर्ण बात भी कही कि रासायनिक उर्वरक पदार्थों का उपयोग फसल में कम करें ताकि लोगों को इसकी जो नुकसानदायक चीजें हैं उससे बचाव किया जा सके।
नए साल को लेकर पुलिस प्रशासन अपनी तैयारियों को अंतिम रूप देने में लगा हुआ है। इसके साथ ही पर्यटन स्थलों पर पुलिस के जवानों की तैनाती करनी शुरू हो गई है। साथ ही पुलिस विभाग द्वारा राजधानी देहरादून में लगातार सघन चेकिंग अभियान चलाया जा रहा है और हुड़दंगियों पर नजर रखने के लिए सीसीटीवी कैमरे भी लगाए जा रहे हैं। Naveen Shukla, MH prime news, Dehradun.